Sahitya Nidhi में आज सुनिए विद्वान लेखक निर्मल वर्मा जी की लिखी हुई कहानी डेढ़ इंच ऊपर। निर्मल वर्मा जी ने बहुत ज़्यादा नहीं लिखा है, लेकिन जितना लिखा है उससे बहुत ज़्यादा लोकप्रियता हासिल की है। प्रस्तुत है उनकी कहानी डेढ़ इंच ऊपर। अगर आप चाहें तो इस मेज़ पर आ सकते हैं, जगह काफ़ी है। आखिर एक आदमी को कितनी जगह चाहिए? नहीं नहीं, मुझे कोई तकलीफ़ नहीं होगी। बेशक अगर आप चाहें तो चुप रह सकते हैं, मैं खुद चुप रहना पसंद करता हूँ। आदमी बात कर सकता है और चुप रह सकता है एक ही वक्त में। इसे बहुत कम लोग समझते हैं। मैं बरसों से ये करता आ रहा हूँ। बेशक आप नहीं, आप अभी जवान हैं। आपकी उम्र में चुप रहने का मतलब है चुप रहना और बात करने का मतलब है बात करना। दोनों बातें एक साथ नहीं हो सकती। आप छोटे मग से पी रहे हैं, आपको शायद अभी लत नहीं पड़ी। मैं आपको देखते ही पहचान गया था कि आप इस जगह के नहीं हैं। इस घड़ी यहाँ जो लोग आते हैं उन सबको मैं पहचानता हूँ। उनसे आप कोई बात नहीं कर सकते। उन्होंने पहले से ही बहुत पी रखी होती है। वे यहाँ आते हैं, अपनी आखिरी बियर के लिए दूसरे पब बंद हो जाते हैं और वे कहीं और जा नहीं सकते। वे बहुत जल्दी ख़त्म हो जाते हैं, मेज़ पर, बाहर सड़क पर, ट्राम में। कई बार मुझे उन्हें उठाकर उनके घर पहुंचाना पड़ता है। बेशक अगले दिन वे मुझे पहचानते भी नहीं। आप गलत ना समझें, मेरा इशारा आपकी तरफ नहीं था। आपको मैंने यहाँ पहली बार देखा है। आप आकर चुपचाप मेज़ पर बैठ गए, मुझे बुरा सा लगा। नहीं, आप घबराइए नहीं, मैं अपने को आप पर थोपूंगा नहीं। हम एक दूसरे के साथ बैठकर भी अपनी अपनी बियर पर अकेले रह सकते हैं। मेरी उम्र में यह ज़रा मुश्किल है, क्योंकि हर बूढ़ा आदमी थोड़ा बहुत डरा हुआ होता है। धीरे धीरे गरिमा के साथ बूढ़ा होना बहुत बड़ा ग्रेस है, हर आदमी के बस का नहीं। वो अपने आप नहीं आता। बूढ़ा होना एक कला है जिसे काफ़ी मेहनत से सीखना पड़ता है। क्या कहा आपने? मेरी उम्र? ज़रा अंदाज़ा तो लगाइए। अरे नहीं साहब, आप मुझे नाहक खुश करने की कोशिश कर रहे हैं। यो तो आपने मुझे खुश ज़रूर कर दिया है, और अगर अपनी इस खुशी को मनाने के लिए मैं एक बियर और लूँ तो आपको कोई एतराज़ तो नहीं होगा? और आप आप नहीं लेंगे? नहीं नहीं, मैं जिद नहीं करूँगा। हर आदमी को अपनी ज़िंदगी और अपनी शराब चुनने की आज़ादी होनी चाहिए। दोनों को सिर्फ एक बार चुना जा सकता है, बाद में हम सिर्फ उसे दोहराते रहते हैं, जो एक बार पी चुके हैं या एक बार जी चुके हैं। आप दूसरी ज़िंदगी को मानते हैं? मेरा मतलब है मौत के बाद भी।
उम्मीद है आप मुझे ये घिसा पिटा जवाब नहीं देंगे कि आप किसी धर्म में विश्वास नहीं करते। मैं खुद कैथोलिक हूँ, लेकिन मुझे आप लोगों का ये विश्वास बेहद दिलचस्प लगता है कि मौत के बाद भी आदमी पूरी तरह से मर नहीं जाता। हम पहले एक ज़िंदगी पूरी करते हैं, फिर दूसरी, फिर तीसरी। अक्सर रात के समय मैं इस समस्या के बारे में सोचता हूँ। आप जानते हैं, मेरी उम्र में नींद आसानी से नहीं आती। नींद के लिए छटाक भर लापरवाही चाहिए, आधा छटाक थकान। अगर आपके पास दोनों चीज़ें नहीं हैं तो आप उसका मुआवजा डेढ़ छटाक बियर पीकर कर सकते हैं। इसलिए मैं हर रोज़ आधी रात के वक्त यहाँ चला आता हूँ, पिछले पंद्रह वर्षों से लगातार। मैं थोड़ा बहुत सोता ज़रूर हूँ, लेकिन तीन बजे के आसपास मेरी नींद टूट जाती है। उसके बाद मैं घर में अकेला नहीं रह सकता। रात के तीन बजे, ये भयानक घड़ी है। मैं तो आपको अनुभव से कहता हूँ, दो बजे लगता है अभी रात है और चार बजे सुबह होने लगती है, लेकिन तीन बजे आपको लगता है कि ना आप इधर हैं ना उधर। मुझे हमेशा लगता है कि मृत्यु आने की कोई घड़ी है तो यही घड़ी है। क्या कहा आपने? नहीं जनाब, मैं बिल्कुल अकेला नहीं रहता। आप जानते हैं पेंशन याफ्ता लोगों के अपने शौक़ होते हैं। मेरे पास एक बिल्ली है, बरसों से मेरे पास रह रही है। अब ज़रा देखिए, मैं यहाँ बियर पीते हुए आपसे लंबी चौड़ी बातें कर रहा हूँ, उधर वो मेरे इंतज़ार में दरवाजे पर बैठी होगी। आपके बारे में मुझे मालूम नहीं, लेकिन मुझे ये ख्याल काफ़ी तसल्ली देता है कि कोई मेरे इंतज़ार में बाहर सड़क पर आंखें लगाए बैठा है। मैं ऐसे लोगों की कल्पना नहीं कर सकता जिनका इंतज़ार कोई नहीं कर रहा हो या जो खुद किसी का इंतज़ार नहीं कर रहे हों। जिस क्षण आप इंतज़ार करना छोड़ देते हैं, उस क्षण आप जीना भी छोड़ देते हैं। बिल्लियाँ काफ़ी देर तक और बहुत सब्र के साथ इंतज़ार कर सकती हैं। इस लिहाज से वे औरतों की तरह हैं, लेकिन सिर्फ इस लिहाज से नहीं, औरतों की ही तरह उनमें अपनी तरफ खींचने और आकर्षित करने की असाधारण ताकत रहती है। डर और मोह दोनों ही। हम अकेले में उन्हें देखकर बंधे लोटे से खड़े रहते हैं। यूँ डर आपको कुत्तों या दूसरे जानवरों से भी लगता होगा, लेकिन वो निचले दर्जे का डर है। आप एक ओर किनारा करके चले जाते हैं, कुत्ता दूसरी ओर किनारा करके चला जाता है। उसे डर लगता है कि कहीं आप उस पर बेईमानी ना कर बैठें, और आप इसलिए सहमे से रहते हैं कि कहीं वो आँख बचाकर आप पर न झपट पड़े। लेकिन उस डर में कोई रहस्य, कोई रोमांच, कोई संभावना नहीं है, जैसी अक्सर बिल्ली या सांप को देखने से उत्पन्न होती है।
सच बात यह है, और ये मैं अनुभव से कह रहा हूँ, कि बिल्ली को औरतों की तरह आप आखिर तक सही सही नहीं पहचान सकते, चाहे आप उसके साथ वर्षों से ही क्यों ना रह रहे हों। इसलिए नहीं कि वे खुद जानबूझकर कोई चीज़ छिपाए रखती हैं, बल्कि खुद आप में ही इतना हौसला नहीं रहता कि आप आखिर तक उनके भीतर लगे दरवाज़ों को खोल सकें। आपको ये बात ज़रा अजीब नहीं लगती कि ज़्यादातर हमें वही चीज़ें अपनी तरफ खींचती हैं जिनमें थोड़ा सा आतंक छिपा रहता है? अगर आप बुरा ना माने तो मैं एक और बियर लूँगा। कुछ देर में ये पब बंद हो जाएगी और फिर सारे शहर में सुबह तक एक बूंद भी नहीं दिखाई देगी। आप डरिए नहीं, मैं पीने की अपनी सीमा जानता हूँ। आदमी को ज़मीन से करीब डेढ़ इंच ऊपर उठ जाना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं, वरना वो ऊपर उठता जाएगा और फिर इस उड़ान का अंत होगा पुलिस स्टेशन में या किसी नाली में, जो ज़्यादा दिलचस्प चीज़ नहीं। लेकिन कुछ लोग डर के मारे ज़मीन पर ही पाँव जमाए रहते हैं। ऐसे लोगों के लिए पीना न पीना बराबर है। जी हाँ, सही फासला है डेढ़ इंच। इतनी चेतना अवश्य रहनी चाहिए कि आप अपनी चेतना को माचिस की तीली की तरह बुझते हुए देख सकें। अब लौ उंगलियों के पास सरक आए तो उसे छोड़ देना चाहिए, उससे पहले नहीं, ना बाद में भी। कब तक पकड़े रहना है और कब छोड़ना चाहिए, पीने का रहस्य इस पहचान में छिपा है। मुश्किल ये है हम उस समय तक नहीं पहचान पाते जब तक डेढ़ इंच से ऊपर नहीं उठ जाते, और फिर वो किसी काम नहीं। शायद ये बात सुनकर आप हंसेंगे कि पहचान तभी आती है जब हम पहचान के परे चले जाते हैं। मुझे बुरा नहीं लगेगा अगर आप हंसकर मेरी बात को टाल दें। मैं खुद कभी-कभी कोशिश करता हूँ कि इस आशा के साथ रहना सीख लूँ कि कई चीज़ों को न जानना ही अपने को सुरक्षित रखने का रास्ता है। आप रफ्ता रफ्ता इस आशा के साथ रहना सीख लेते हैं, जैसे आप अपनी पत्नी के साथ रहना सीख लेते हैं, एक ही घर में बरसों तक। हालांकि एक संशय बना रहता है कि वो भी आपका खेल खेल रही है। कभी-कभी आप इस संशय से छुटकारा पाने के लिए दूसरी या तीसरी स्त्री से प्रेम करने लगते हैं। ये निराश होने की शुरुआत है, क्योंकि दूसरी स्त्री का अपना रहस्य है और तीसरी का अपना। ये शतरंज के खेल की तरह है। आप एक चाल चलते हैं जिससे आपके विरोधी के सामने अंतहीन संभावनाएं खुल जाती हैं। एक खेल हारने के बाद आप दूसरे खेल में जीतने की आशा करने लगते हैं। आप ये भूल जाते हैं कि दूसरी बाजी की अपनी संभावनाएं हैं और पहली बाजी की तरह अंतहीन और रहस्यपूर्ण। देखिए, इसीलिए मैं कहता हूँ कि आप ज़िंदगी में चाहे कितनी औरतों के संपर्क में आएँ, असल में आपका संपर्क सिर्फ एक औरत से ही होता है। क्या कहा आपने? जी नहीं, मैं आपको पहले कह चुका हूँ कि घर में मैं अकेला रहता हूँ। अगर आप मेरी बिल्ली को छोड़ दें। जी हाँ, मैं विवाहित हूँ, मेरी पत्नी अब जीवित नहीं है। ये मेरा अनुमान है। आप कुछ हैरान से हो रहे हैं?
अनुमान मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने उसे मरते हुए नहीं देखा। जब आपने किसी को अपनी आंखों से मरते नहीं देखा, अपने हाथों से दफनाया नहीं, तो आप सिर्फ अनुमान लगा सकते हैं कि वो जीवित नहीं। आपको शायद हंसी आएगी, लेकिन मुझे लगता है कि जब तक आप खुद अपने परिचित को मरते न देख लें, एक धुंधली सी आशा बनी रहती है कि वो अभी जीवित है। आप दरवाज़ा खोलेंगे और वो रसोई से भागकर तौलिए से हाथ पोंछती हुई आपके सामने आ खड़ी होगी। बेशक ये भ्रम है, ऐसा होता नहीं। उसके बजाय अब बिल्ली आती है जो दरवाजे के पीछे देहरी पर सिर टिकाए अपनी आंखों का रंग बदलती रहती है। मैंने लोगों से कहते सुना है कि समय बहुत कुछ सोख लेता है। क्या आप भी ऐसा सोचते हैं? मुझे मालूम नहीं, लेकिन मुझे कभी-कभी लगता है कि वो सोखता उतना नहीं है जितना बुहार देता है। अंधेरे कोनों में या कालीन के नीचे, ताकि बाहर से किसी को दिखाई न दे। लेकिन उसके पंजे हमेशा बाहर रहते हैं, किसी भी अजानी घड़ी में वो आपको दबोच सकते हैं। शायद मैं भटक रहा हूँ। बियर पीने का ये एक सुख है। आप रास्ते से भटक जाते हैं और चक्कर लगाते रहते हैं, एक ही दायरे के इर्द गिर्द, राउंड एंड राउंड। आप बच्चों का वो खेल जानते हैं जब वे एक दायरा बनाकर बैठ जाते हैं और सिर्फ एक बच्चा रुमाल लेकर चारों तरफ चक्कर काटता है। आपके देश में भी खेला जाता है? वाह, देखिए ना, हम चाहे कितने ही अलग क्यों ना हों, बच्चों के खेल हर जगह एक जैसे ही रहते हैं। उन दिनों हम सबकी कुछ वैसी ही हालत थी, क्योंकि हम में से कोई भी नहीं जानता था कि वे कब अचानक किसके पीछे अपना फंदा छोड़ जाएंगे। हम में से हर आदमी एक भयभीत बच्चे की तरह बार बार पीछे मुड़कर देख लेता था कि कहीं उसके पीछे तो नहीं है। जी हाँ, इन्हीं दिनों यहाँ जर्मन आए थे। आप तो उन दिनों बहुत छोटे रहे होंगे। मेरी उम्र भी बहुत ज़्यादा नहीं थी और हालांकि लड़ाई के कारण सुबह से शाम तक काम में जुटना पड़ता था, मैं एक जवान बैल की तरह डटा रहता था। एक उम्र होती है जब हर आदमी एक औसत सुख के दायरे में रहना सीख लेता है। उसके परे देखने की फुर्सत उसके पास नहीं होती, यानी उस क्षण तक महसूस नहीं होती जब तक खुद उसके दायरे में। आपने अक्सर देखा होगा कि जिसे हम सुख कहते हैं वो एक ख़ास लम्हे की चीज़ है। यूँ अपने में बहुत ठोस है, लेकिन उस लम्हे के गुज़र जाने के बाद वो बहुत फीका और कुछ कुछ हैंगओवर सा धुंधला लगता है। किंतु जिसे हम दुख या तकलीफ़ या यातना कहते हैं उसका कोई ख़ास मौका नहीं होता। मेरा मतलब है वो हूबहू दुर्घटना के वक्त महसूस नहीं होती। ऐन दुर्घटना के वक्त हम बदहवास से हो जाते हैं। हम उससे पैदा होने वाली यातना के लिए कोई बना बनाया फ्रेम नहीं ढूंढ पाते जिसमें हम उसे सही सही फिट कर सकें। किसी दुर्घटना का होना एक बात है, उसका सही सही परिणाम अपनी पूरी ज़िंदगी में भोगना या भोग पाने के काबिल हो सकना बिल्कुल दूसरी बात। ये असंभव है, ऐसा होता नहीं। मेरा मतलब है अपने को बार बार दूसरे की स्थिति में रखकर उतने ही कष्ट की कल्पना करना जितना दूसरे ने भोगा था।
वो कुछ कम होगा या कुछ ज़्यादा, लेकिन उतना नहीं और वैसा नहीं जितना दूसरे ने भोगा था। नहीं नहीं, आप गलत ना समझें, मैंने अपनी पत्नी को कष्ट भोगते नहीं देखा। मैं जब घर पहुंचा वे उसे ले जा चुके थे। सात बरस की विवाहित ज़िंदगी में ये पहला मौका था जब मैं खाली घर में घुसा था। बिल्ली? नहीं, उन दिनों वो मेरे पास नहीं थी। मैंने उसे काफ़ी वर्षों बाद पालना शुरू किया था। दूसरे घरों के पड़ोसी ज़रूर अपनी अपनी खिड़कियों से झांकते हुए मुझे देख रहे थे। ये स्वाभाविक भी था। मैं खुद ऐसे लोगों को खिड़की से झांक कर देखा करता था जिनके रिश्तेदारों को गेस्टापो पुलिस पकड़कर बंद गाड़ी में ले जाती थी। लेकिन मैंने ये कभी कल्पना नहीं की थी कि एक दिन मैं घर लौटूंगा और मेरी पत्नी का कमरा खाली पड़ा होगा। देखिए, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ। क्या यह अजीब बात नहीं है कि जब हम कभी मौत, यातना या दुर्घटना की बात सुनते हैं या सुबह अखबार में पढ़ते हैं तो हमें ये विचार कभी नहीं आता कि ये चीज़ें हम पर हो सकती हैं या हो सकती थीं। नहीं, हमें हमेशा लगता है दूसरों के लिए है। आहा, मुझे खुशी है कि आप एक बियर ले रहे हैं। आखिर आप खाली गिलास के सामने सारी रात नहीं बैठ सकते। क्या कहा आपने? मैं जानता था आप ये सवाल ज़रूर पूछेंगे। अगर ना पूछते तो कुछ आश्चर्य होता। नहीं जनाब, शुरू में मैं खुद कुछ नहीं समझ सका। मैंने आपसे कहा था ना कि ऐसी दुर्घटना के वक्त आदमी बदहवास सा हो जाता है। वो ठीक ठीक अपनी यातना का अनुमान भी नहीं लगा सकता। मेरी पत्नी की चीज़ें चारों तरफ बिखरी पड़ी थीं। कपड़े, किताब, मुद्दत पुराने अखबार। अलमारियों और मेज़ों के दराज खुले पड़े थे और उनके भीतर की हर छोटी बड़ी चीज़ फर्श पर उल्टी सीधी पड़ी थी। क्रिसमस के उपहार, सिलाई की मशीन, पुराने फ़ोटो एल्बम। आप जानते हैं शादी के बाद कितनी चीज़ें खुद ब खुद इकट्ठा हो जाती हैं। लगता था उन्होंने हर छोटी से छोटी चीज़ को उलट पुलट कर देखा था, कोने कोने की तलाशी ली थी। कोई चीज़ ऐसी न थी जो उनके हाथों से बची रह गई हो। उस रात मैं अपने कमरे में बैठा रहा। मेरी पत्नी का बिस्तर खाली पड़ा था। तकिए के नीचे उसका रुमाल, माचिस और सिगरेट का पैकेट रखा था। सोने से पहले वो हमेशा सिगरेट पिया करती थी। शुरू में मुझे उसकी ये आदत अखरती थी, लेकिन धीरे धीरे मैं उसका आदी हो गया था। पलंग के पास तिपाई पर उसकी किताब रखी थी जिसे वो उन दिनों पढ़ा करती थी। जिस पन्ने को उसने पिछली रात पढ़कर छोड़ दिया था, वहाँ निशानी के लिए उसने अपना क्लिप दबा दिया था। क्लिप पर उसके बालों की गंध जुड़ी थी। आप जानते हैं किस तरह बरसों बाद भी हमें छोटी छोटी तफसीलें याद रह जाती हैं।
शायद ठीक भी है। विवाह से पहले हम हमेशा बड़ी और अनुभूतिपूर्ण चीज़ों के बारे में सोचते हैं, लेकिन विवाह के बाद अरसा साथ रहने के कारण ये बड़ी चीज़ें हाथ से फिसल जाती हैं। सिर्फ कुछ छोटी मोटी आदतें, ऊपर से सतही दिखने वाली दिनचर्याएं, रोज़मर्रा के आपसी भेद बचे रह जाते हैं, जिन्हें हम शर्म के कारण दूसरों से कभी नहीं कहते, किंतु जिनके बिना हर चीज़ सूनी सी जान पड़ती है। उस रात मैं अकेले कमरे में अपनी पत्नी की चीज़ों के बीच बैठा रहा। उस घड़ी शायद मैं अपने में नहीं था। मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। वो अपने कमरे में नहीं थी, ये महज एक हकीकत थी। मैं उसे समझ सकता था, किंतु वे उसे पकड़कर क्यों ले गए थे? ये भयानक भेद मेरी पकड़ के बाहर था। आखिर मेरी पत्नी ही क्यों? मैं उस रात बार बार अपने से ये प्रश्न पूछता रहा। आपको तनिक आश्चर्य होगा कि सात वर्षों की वैवाहिक ज़िंदगी में पहली बार मुझे अपनी पत्नी पर संदेह हुआ था। मानो उसने कोई चीज़ मुझसे छिपा कर रखी हो, कोई ऐसी चीज़ जिसका मुझसे कोई सरोकार नहीं था। बाद में मुझे पता चला कि गेस्टापो पुलिस बहुत दिनों से उसकी ताक में थी। उसके पास कुछ गैर कानूनी पैम्फलेट और पर्चियाँ पाई गई थीं, जो उन दिनों अज्ञात रूप से लोगों में बांटी जाती थीं। जर्मन अधिकारियों की आंखों में ये सबसे संगीन अपराध था। पुलिस ने ये सब चीज़ें खुद मेरी पत्नी के कमरे से बरामद की थीं और आपको शायद ये बात काफ़ी दिलचस्प जान पड़ेगी कि खुद मुझे उनके बारे में कुछ नहीं मालूम था। उस रात से पहले तक मैं और वो एक ही कमरे में सोते थे, प्रेम करते थे और इसी कमरे में कुछ ऐसी चीज़ें थीं जो उसका रहस्य थीं, जिसमें मेरा कोई साझा नहीं था। क्या आपको ये बात दिलचस्प नहीं लगती कि वे मेरी पत्नी को मुझसे कहीं अधिक अच्छी तरह जानते थे? जरा ठहरिए, मैं अपना गिलास ख़त्म कर लेता हूँ, मैं फिर आपका साथ दूंगा। कुछ देर बाद वे बंद कर देंगे और फिर नहीं, इतनी जल्दी नहीं है। पीने का लुत्फ़ इत्मीनान से पीने में है। हमारी भाषा में कहावत है, हमें जी भर कर पीना चाहिए, क्योंकि सौ बरस बाद हम इस दुनिया में नहीं होंगे। सौ बरस, ये काफ़ी लंबा अरसा है, आप नहीं सोचते? हम में से कोई भी इतने अरसे तक जिंदा रह सकेगा? मुझे शक है। आदमी जीता है, खाता है, पीता है और एक दिन अचानक फट। नहीं जनाब, भयानक चीज़ मरना नहीं है। लाखों लोग रोज़ मरते हैं और आप चूं भी नहीं करते। भयानक चीज़ ये है कि मृत आदमी अपना भेद हमेशा के लिए अपने साथ ले जाता है और हम उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। एक तरह से वो हमसे मुक्त हो जाता है। उस रात मैं अपने घर के एक कमरे से दूसरे कमरे में चक्कर लगाता रहा। आपको शायद हंसी आएगी कि पुलिस के बाद मैं दूसरा आदमी था जिसने अपनी पत्नी की चीज़ों की दोबारा तलाशी ली थी। एक एक चीज़ को उलट पलट कर पूरी गहराई से उन्हें देखा परखा था। मुझे विश्वास नहीं हो रहा था कि अपने पीछे वो मेरे लिए एक भी ऐसा निशान नहीं छोड़ जाएगी जिसके सहारे मैं कोई ऐसी चीज़ पा सकूं जिसमें मेरा भी साझा रहा था।
उसके विवाह की पोशाक, ड्रेसिंग टेबल के दराज में रखे कुछ पत्र जो विवाह से पहले मैंने उसे लिखे थे, कुछ पंख और पत्थर जिन्हें वो जमा किया करती थी। जरा देखिए, सात वर्ष की विवाहित ज़िंदगी के बाद मैं उस रात अपनी पत्नी की चीज़ों को कुछ इस तरह टटोल रहा था जैसे मैं उसका पति ना होकर भेदिया, पुलिस का कोई पेशेवर नौकर हूँ। मुझे रह रह कर विश्वास नहीं हो पा रहा था कि अब मैं उससे कुछ नहीं पूछ सकूँगा। वो उनके हाथों से बच नहीं सकेगी, ये मैं जानता था। वे जिन लोगों को पकड़ कर ले जाते थे उनमें से मैंने एक को भी वापस लौटते नहीं देखा था। लेकिन उस रात मुझे इस चीज़ ने इतना भयभीत नहीं किया कि मृत्यु उसके बहुत नज़दीक है, जितना इस चीज़ ने कि मैं कभी उसके बारे में पूरा सत्य नहीं जान सकूँगा। मृत्यु हमेशा के लिए उसके भेद पर ताला लगा देगी और वो अपने पीछे एक भी ऐसा सुराग नहीं छोड़ जाएगी जिसकी मदद से मैं उस ताले को खोल सकूँगा। दूसरे दिन रात के समय उन्होंने मेरा दरवाज़ा खटखटाया। मैं तैयार होकर उनकी प्रतीक्षा में बैठा था। मुझे मालूम था वे आएंगे। अगर मेरी पत्नी उनके सामने सब कुछ कबूल कर लेती तो शायद उन्हें मेरी ज़रूरत न पड़ती, किंतु मुझे मालूम था कि मेरी पत्नी अपने मुंह से एक भी शब्द नहीं निकालेगी। मैं उसके रहस्य से अपरिचित रहा हूँ, उसकी आदतों से अच्छी तरह वाकिफ़ था। वो चुप रहना जानती थी, चाहे यातना कितनी ही भयंकर क्यों ना हो। नहीं जनाब, मैंने अपनी आंखों से उसकी यातना को नहीं देखा, किंतु मैं थोड़ा बहुत अनुमान लगा सकता हूँ। पहला प्रश्न उन्होंने मुझसे जो पूछा वो बिल्कुल साफ था, क्या मैं श्रीमती का पति हूँ? मैं सिर्फ उनके इस प्रश्न का उत्तर हाँ में दे सका। बाकी प्रश्न मेरी समझ के बाहर थे, किंतु वे मुझे आसानी से छोड़ने वाले नहीं थे। उन्होंने मेरी इस बात को हंसी में उड़ा दिया जब मैंने उन्हें बताया कि मैं अपनी पत्नी की इन कार्यवाहियों के बारे में कुछ भी नहीं जानता। उन्होंने सोचा मैं अपनी खाल बचाने के लिए कन्नी काट रहा हूँ। वे मुझे एक अलग सेल में ले गए। पूरे हफ्ते भर दिन रात वे मुझे सिर्फ एक ही तरह के सवाल अलग अलग ढंग से पूछते थे। मैं अपनी पत्नी के बारे में क्या कुछ जानता हूँ, वो कहाँ जाती थी, किन लोगों से मिलती थी, किस आदमी ने उसे लीफलेट दिए थे। मुझसे किसी तरह का भी उत्तर खींचने के लिए वे जो तरीके अपनाते थे उनके बारे में मैं आपको कुछ भी नहीं बता सकता। मैं चाहे कितने तफसील के साथ आपको क्यों ना बताऊं, आप उसका रत्ती भर भी अनुमान नहीं लगा सकेंगे। वे मुझे उस समय तक पीटते थे जब तक मैं चेतना नहीं खो देता था, किंतु उनमें असीम धैर्य था। वे उस समय तक प्रतीक्षा करते थे जब तक मेरी चेतना वापस नहीं लौट आती थी, और फिर वही सिलसिला शुरू हो जाता था, वही पुराने सवाल और अंतहीन यातना।
उन्हें मुझ पर विश्वास नहीं होता था कि मैं जो अपनी पत्नी के साथ अनेक वर्षों तक एक ही घर में रहा हूँ, उसकी गुप्त कार्रवाइयों के बारे में कुछ नहीं जानता। वे समझते थे कि मैं उन्हें बेवकूफ़ बना रहा हूँ, उनकी आंखों में धूल झोंकने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन जनाब, वे मुझे पीटते थे। मुझे इसकी यातना नहीं थी। मेरी यातना ये थी कि उनके प्रश्नों का जवाब देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं था। कहने के लिए मेरे पास कुछ अति साधारण घरेलू बातें थीं जो शायद हर स्त्री अपने पति के साथ करती है। मैं कल्पना भी नहीं कर सकता था कि रोज़मर्रा दैनिक ज़िंदगी के साथ साथ वे एक दूसरी ज़िंदगी भी जी रही थी, मुझसे अलग, मुझसे बाहर, मुझसे अछूती, एक ऐसी ज़िंदगी जिसका मुझसे कोई वास्ता नहीं था। आपको ये बात कुछ हास्यास्पद सी नहीं लगती कि अगर वे उसे न पकड़ते तो मैं ज़िंदगी भर ये समझता कि मेरी पत्नी वही है जिसे मैं जानता हूँ? आप जानते हैं, वे लड़ाई के अंतिम दिन थे और गेस्टापो अपने शिकार को जल्दी हाथ से जाने नहीं देते थे। मेरी पत्नी ने आखिर तक कुछ भी कबूल नहीं किया। उन्होंने उससे उम्मीद छोड़ दी थी, लेकिन मुझे वे कच्चा समझते थे। वे शायद मुझे मारना नहीं चाहते थे, लेकिन मृत्यु से कम आदमी को जितना अधिक कष्ट दिया जा सकता था, उसमें उन्होंने कोई कसर नहीं उठा रखी थी। मुझे वे उसी समय छोड़ते थे जब वे खुद थक जाते थे या जब मैं बेहोश हो जाता था। मैंने कुछ भी कबूल नहीं किया। ये मेरा साहस नहीं था। सच बात यही थी कि मेरे पास कबूल करने के लिए कुछ भी नहीं था। आप जानते हैं, पहली रात जब मैंने अपनी पत्नी को कमरे में नहीं पाया था तो मुझे काफ़ी खेद हुआ था। मुझे लगा था कि उसने मुझे अंधेरे में रखकर छलना की है। बार बार एक ख्याल मुझे कोसता था कि स्वयं मेरी पत्नी ने मुझे अपना विश्वास पात्र बनाना उचित नहीं समझा। लेकिन बाद में गेस्टापो के सामने पीड़ा और कष्ट के असह्य क्षणों से गुजरते हुए मैं उसके प्रति कृतज्ञ सा हो जाता था कि उसने मुझसे कुछ नहीं कहा। उसने एक तरह से मुझे बचा लिया था। मैं आज भी इस बात का निर्णय नहीं कर सका हूँ कि अगर मुझे अपनी पत्नी का भेद मालूम होता तो क्या मैं चुप रहने का हौसला बटोर सकता था। जरा सोचिए, मेरी यंत्रणा कितनी अधिक बढ़ जाती अगर मेरे सामने कबूल करने का रास्ता खुला होता। आप मजबूरी में बड़ी से बड़ी यातना सह सकते हैं, लेकिन अगर आपको मालूम हो कि आप किसी भी क्षण उस यातना से छुटकारा पा सकते हैं, चाहे उसके लिए आपको अपनी पत्नी, अपने पिता, अपने भाई के साथ ही विश्वासघात क्यों ना करना पड़े, तब आप यातना की एक सीमा के बाद वो रास्ता नहीं चुन लेंगे। इसके बारे में कुछ भी कहना असंभव है। चुनने की खुली छूट से बड़ी पीड़ा कोई दूसरी नहीं। मुझे कभी-कभी लगता है कि निर्णय की इस यातना से मुझे बचाने के लिए ही मेरी पत्नी ने अपना रहस्य कभी मुझे नहीं बताया। देखिए, अक्सर कहा जाता है कि प्रेम में किसी तरह का दुराव छिपाव नहीं होता, वो आईने की तरह साफ होता है।
मैं सोचता हूँ इससे बढ़कर भ्रांति कोई दूसरी नहीं। प्रेम करने का अर्थ अपने को खोलना ही नहीं है, बहुत कुछ अपने को छिपाना भी है, ताकि दूसरे को हम अपने निजी खतरों से मुक्त रख सकें। हर स्त्री इस बात को समझती है और चूंकि वो पुरुष से कहीं अधिक प्रेम करने की क्षमता रखती है, उसमें अपने को छिपाने का भी साहस होता है। आप ऐसा नहीं सोचते? संभव है मैं गलत हूँ, लेकिन जब रात को मुझे नींद नहीं आती तो अक्सर मुझे ये सोचकर हल्की सी तसल्ली मिलती है कि छोड़िए, मैं समझा नहीं सकता। जब मैंने आपको अपनी मेज़ पर बुलाया था तो इस आशा से नहीं कि मैं आपको कुछ समझा सकूँगा। क्या कहा आपने? नहीं जनाब, उसके बाद मैंने अपनी पत्नी को दोबारा नहीं देखा। एक दोपहर जब मैं घर लौट रहा था, मेरी निगाहें उस पोस्टर पर जा पड़ी थीं। उन दिनों अक्सर वे पोस्टर तीसरे चौथे दिन शहर की दीवारों पर चिपका दिए जाते थे। हर पोस्टर पर तीस चालीस नाम होते थे जिन्हें पिछली रात गोली से मार दिया गया था। जब मेरी निगाह अपनी पत्नी के नाम पर पड़ी तो मुझे कुछ क्षणों तक ये काफ़ी विचित्र सा लगता रहा कि इस छोटे से नाम के पीछे मेरे पत्नी का चेहरा हो सकता है। मैंने आपसे कहा ना कि जब तक आप अपनी आंखों से किसी को मरते ना देख लें, आपको विश्वास नहीं होता कि वो जीवित नहीं है। एक धुंधली सी आशा बनी रहती है कि आप दरवाज़ा खोलेंगे, लेकिन देखिए मैं अपनी बातें दोहराने लगा हूँ। बियर पीने का ये सुख है कि आप एक ही दायरे के इर्द गिर्द चक्कर लगाते रहते हैं, round and round and round. आप जा रहे हैं? ज़रा ठहरिए, मैं सलामी के कुछ टुकड़े अपनी बिल्ली के लिए ख़रीद लेता हूँ। बेचारी इस समय तक भूखी प्यासी मेरे इंतज़ार में बैठी होगी। नहीं नहीं, आपको मेरे साथ आने की ज़रूरत नहीं है। मेरा घर ज़्यादा दूर नहीं है और मैं पीने की अपनी सीमा जानता हूँ। मैंने आपसे कहा था ना, सिर्फ डेढ़ इंच ऊपर। अभी आप सुन रहे थे निर्मल वर्मा जी की लिखी हुई कहानी डेढ़ इंच ऊपर।